हूथी पर हुए जबरदस हमले पर अमेरिका और ब्रिटेन को सीधी सीधी चेतावनी दी है इरान और हूथी ने मिलकर एलान कर दिया कि इस हमले के बाद से अब लाल सागर में दुश्मनों के सभी जहाजों पर भयंकर हमले शुरू होने जा रही है खूदी पर खूदी हमले अमेरिका ब्रिटेन का बदला शुरू इस वक्त पूरे मिडलीस्क से लेकर मध्यपूरू एशिया तक जबरदस्त हमले हो रहे है Middle East में इस्रैल हमास को लगभग 100 दिनों से मिटाने की कोशिश कर रहा है लेकिन हमास अभी भी इस्रैली सैनेकों को निशाना बनाया जा रहा है इधर मध्यपूरो एशियाई देश यमन में मौजूद हूथी विद्रोहों ने पिछले 40 दिनों के अंदर ऐसा घदर काटा हुआ है कि अमेरिका और इस्रैल समेथ 15 देश हूथी के हमलों से काप रही है यमन से घाजादर कांपे 15 देश लाल सागर में यमन के हूथी लड़ा के ना सिर्फ अमेरिका और इस्रैल के कारगो पर मिसायों और प्रोंच से हमले कर रही है बलकि इस्रैल और अमेरिका का साथ देने वाले 13 देशों के मालवाहत जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है उन्हें पकड़ा जा रहा है लगभग 2000 से ज्यादा कारगो शिप ने लाल सागर में हूथी के खौफ से जाना बंद कर दिया है हूथी ने लाल सागर में अपने हमलों से ऐसा हाहकार मचा दिया है कि अब अमेरिका और ब्रेटन ने मिलकर यमन में हूथी के खेकानों पर भी दहाशा हमले किया है अमेरिका और ब्रेटन ने हूथी पर किस तरह से हमले किया है ज़रा इस एनिमेशन से जान बीचे अमेरिका और ब्रिटन ने यमन में घुसकर हूथी पर भायानक हमले किया है अमेरिकी मीडिया के दावों के मुताबिक हूथी पर अमेरिका और ब्रिटन ने मिलकर मिसाईलों और लड़ाको विमानों से हमले किया है रिपोर्ट के मुताबिक एक युद्धोत से तॉम हॉक मिसाईलों और लड़ाको जट से हूथी के ठिकानों पर हमला किया गया है। पांच लोग मारे गए हैं जब कि 6 से ज़्यादा लोग खायल हुए है। पांच में पहली बार जहाजों पर हमलों में एंटी शिप वैलेस्टिक मिसालों का इस्तिमाल हो रहा है। हूथियों के हमलों के जलते लाल सागर से गुजरने वाले 2000 जहाजों अपना रास्ता बदलना पड़ा है। बाइडन ने आगे कहा है कि लोगों और शिपिंग भूट को बचाने के लिए मैं और कड़े आदेश देने से पीछे नहीं हुटो का। अमेरिका और योके के हमलों के बाद हूथियों ने भी जंग का एलांग करते हुए जवाबी हमले शुरू कर दिये हैं। योके की सेना ने बड़े पैमाने पर आक्रामक हमला किया है जिसका हम मूतोर जवाब देंगे। अब आप ये भी जान लीजिए कि हूथी कहां कहां हमले कर रहा है और कैसे कर रहा है। मेरे पीछे की इस बोलती तस्वीर को आप बेहत बारीकी और गौर के साथ देखें। क्योंकि इसका पूरा कच्छा चिटा अब हम तफसील से आपके सामने रखने जा रहे हैं। ये लाल सागर है जिससे समझना जरूरी है क्योंकि इस पर ड्रोन हमले किस तरह से हो रहे हैं। वो आपको बताते हैं हूती इस वक्त अमेरिका और इस्वेल समेत 15 देशों के माल वाहक जहाज यानी कार्गो शिप कार्गो शिप कौन सी टार्गेट कार्गो शिप जो आपको इस वक्त जलते हुए नजर आ रहे होंगे। इस पर जबर्दस खौसनाक हमले हूती के जरिये किये जा रहे हैं। इस विच अमेरिका को जो दावा है वो यहाँ पर समझ लेना जरूरी हो जाता है। यानि कि लाल सागर में इसके हमले सबसे ज्यादा खौफनाक हो रहे हैं। जहां भारी नुकसान भी हो रहा है। जहां से दुनिया के 20 से ज्यादा देशों के कार्गो शिप गुजरते हैं। और इसके अलावा अरब सागर में भी हुथी ने अपने खौफनाक हमले जो हैं वो और भी ज्यादा तेश कर दी हैं। टार्गेट कार्गो शिप जो है वो जलकर खाक यहां पर हो रही है जिससे यह जो इलाका है वो जंगी इलाके में तबदील होता जा रहा है बदलता जा रहा है जो इन तीन तस्वीरों के जरी आपको समझ आ रहा होगा यानि कि ड्रोन अटैक टार्गेट कार्गो शिप और